हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल UP Exam Crazer में। दोस्तों, आज के वीडियो में हम 15 मई से संबंधित Uttar Pradesh के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और हर एक क्वेश्चन से रिलेटेड आपको फैक्ट भी बताएंगे। और वीडियो के अंत में हम आपसे एक क्वेश्चन भी पूछेंगे जिसका जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना है। और अगर आपको इसकी PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी PDF आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप की लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कुछ 2022 में जो जारी किए गए हैं इंडेक्स उसको देखेंगे। तो पहला आपको ध्यान रखना है भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक 2021, इसमें भारत पचासीवें स्थान पर रहा और पहले स्थान पर कौन है तो डेनमार्क, फिनलैंड और न्यूजीलैंड, ये संयुक्त रूप से पहले स्थान पर है। वैश्विक खुशहाली रिपोर्ट 2022, इसमें भारत 136वें स्थान पर है और पहले स्थान पर है फिनलैंड। ठीक, ध्यान रखना है वैश्विक खुशहाली रिपोर्ट यानी हैप्पीनेस इंडेक्स 2022। आईक्यू एयर 2021 की जो रिपोर्ट जारी की गई, विश्व वायु गुणवत्ता रिपोर्ट, इसके अनुसार ये बताया गया कि सबसे प्रदूषित राजधानी कौन सी है दुनिया की, तो ये है दिल्ली। और सबसे प्रदूषित देश कौन सा है, तो ये है बांग्लादेश। और अगर भारत की बात की जाए तो जो हमारा भारत है ये पांचवें नंबर पर आता है, दुनिया का सबसे प्रदूषित देश। अगली रिपोर्ट ध्यान रखनी है सिपरी की, जिसके अनुसार ये बताया गया कि सर्वाधिक हथियार आयातक देश भारत है और सर्वाधिक हथियार निर्यातक देश अमेरिका है। टॉम टॉम ट्रैफिक इंडेक्स 2021 के अनुसार कौन सा शहर दुनिया का सबसे भीड़ भाड़ वाला शहर रहा, तो ये रहा है इस्तांबुल, जो कि तुर्की का है। ठीक, तो ये सारी रिपोर्ट ध्यान रखनी है। और इसके बाद आपको ध्यान रखना है विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 जो जारी हुई, इसमें भारत किस स्थान पर है, तो भारत इसमें 150वें स्थान पर है और नॉर्वे इसमें पहले स्थान पर है, यानी विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक। अगली ध्यान रखनी है वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2021, हंगर इंडेक्स 2021 का, इसमें भारत 101वें स्थान पर है। और दोस्तों दोस्तों इसमें कई सारे देश यानी लगभग 17 या 18 देश जो है ये संयुक्त रूप से पहले स्थान पर है, तो वो आपको ध्यान नहीं रखनी। यहाँ पर आपको भारत की रैंक ध्यान रखनी है। 101वें स्थान पर जो भारत है वो वैश्विक भुखमरी सूचकांक 2021 में रहा है। ठीक, तो ये सारी रिपोर्ट आपको ध्यान रखनी है और ये जो है एग्जाम में अक्सर पूछे जाते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का सेशन शुरू करने से पहले हम कल के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। कल का पहला क्वेश्चन है, हाल ही में किसे Uttar Pradesh का कार्यवाहक डीजीपी बनाया गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number C, Devendra Singh Chauhan. अगला क्वेश्चन है, किस केंद्रीय मंत्री ने 13 मई 2022 को पटवाई स्थित देश के पहले अमृत सरोवर का उद्घाटन किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, Abbas Naqvi ने। अगला क्वेश्चन है, और दोस्तों अगर आपको उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट वन ईयर की यानी साल 2021 की PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप इस PDF को डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें हमने जनवरी से लेकर के दिसंबर 2021 तक के उत्तर प्रदेश करंट अफेयर के सभी इंपोर्टेंट क्वेश्चंस को विस्तार पूर्वक बताया है। और दोस्तों इसके साथ ही अगर आपको उत्तर प्रदेश करंट अफेयर की लास्ट सिक्स मंथ की यानी नवंबर 2021 से अप्रैल 2022 तक की PDF डाउनलोड करनी है तो इसकी लिंक भी आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, तो वहाँ से आप ये दोनों PDF डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों इस PDF में हमने उत्तर प्रदेश करंट अफेयर के साथ साथ यूपी जीके के भी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर किया है। और इसे डाउनलोड करने में अगर कोई भी प्रॉब्लम होती है तो साइट पर आपको व्हाट्सएप नंबर और ईमेल मिल जाएगा जिस पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, एप्पल को पछाड़ कौन सी कंपनी दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी बन गई? तो ये बन गई है सऊदी अरामको। ठीक, ध्यान रखना है, अरामको कंपनी का नाम है जो कि सऊदी अरब की है। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में खुदाई के दौरान हरियाणा के राखी गढ़ी में कितनी साल पुरानी ज्वेलरी फैक्ट्री की खोज की गई? तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, पाँच हजार साल पुरानी। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो रानिल विक्रमसिंघे जो है ये श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री बने हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के किस राज्य के कई हिस्सों में टमाटर फ्लू के मामले दर्ज किए गए? तो अभी जो है केरल में कई हिस्सों में टमाटर फ्लू के मामले दर्ज किए गए हैं भारत में। अगला क्वेश्चन है, किस राज्य के मुख्यमंत्री एम के स्टालिन ने सरकारी स्कूल के छात्रों के लिए मुफ्त नाश्ता योजना की घोषणा की है? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, तमिलनाडु सरकार ने। और दोस्तों ध्यान रखना है, देश में ऐसा पहली बार है जब सरकारी स्कूल के छात्रों को जो है मध्याह्न भोजन के साथ साथ मुफ्त नाश्ता भी दिया जाएगा। अगला क्वेश्चन है, कैटलिन नोवाक किस देश की पहली महिला राष्ट्रपति चुनी गई? तो ये जो है हंगरी की राष्ट्रपति चुनी गई हैं और हंगरी में पहली बार ऐसा हुआ है जब कोई महिला राष्ट्रपति के तौर पर चुनी गई। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में राष्ट्रपति ने रक्षा अलंकरण समारोह चरण वन 2022 में भारतीय सेना के कितने जवानों को देश के तीसरे सबसे बड़े वीरता पुरस्कार शौर्य चक्र से सम्मानित किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, तेरह जवानों को। तो दोस्तों ये थे कल के क्वेश्चंस जिसका हमने रिवीजन किया। अब हम शुरू करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने दो वर्षों में राज्य में कितने स्थानों पर प्लास्टिक कचरे के संग्रह केंद्र स्थापित करने की योजना बनाई? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, 250।
तेरह मई 2022 को Uttar Pradesh सरकार के एक प्रवक्ता हैं, उन्होंने ये बताया कि गांवों को प्लास्टिक कचरे से मुक्त करने के उद्देश्य से राज्य सरकार जो है अगले दो वर्षों में राज्य में कितने 250 स्थानों पर प्लास्टिक कचरे के संग्रह केंद्र स्थापित करने की योजना बना रही है। पंचायती राज विभाग अगले छह महीने में विकास खंडों में स्थलों के चयन और निर्माण के लिए कार्य योजना तैयार कर रहा है ताकि वहां कचरा प्लास्टिक संग्रह केंद्र स्थापित किया जा सके। प्लास्टिक के दुष्परिणामों को देखते हुए राज्य सरकार ने शहरों के साथ साथ गांव को भी प्लास्टिक मुक्त बनाने की पहल की है और इसके साथ ही सरकार ने सड़क निर्माण के लिए अपशिष्ट प्लास्टिक का उपयोग करने की योजना भी बनाई है। तो दोस्तों यहाँ पर आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि Uttar Pradesh जो सरकार है वो अगले दो वर्षों में कितने स्थानों पर प्लास्टिक कचरे के संग्रह केंद्र स्थापित करने की योजना बना रही है। तो 250 स्थानों पर जो है प्लास्टिक कचरे के संग्रह केंद्र स्थापित किए जाएंगे ताकि इससे क्या होगा, इससे गांवों को प्लास्टिक कचरे से मुक्त किया जा सकेगा। शहरों के साथ साथ गांव को भी अब जो है प्लास्टिक मुक्त करने की जो कार्य योजना है वो बनाई जा रही है प्रदेश में। इसके साथ ही कितने 250 स्थानों पर प्लास्टिक कचरे के संग्रह केंद्र स्थापित किए जाएंगे। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में Uttar Pradesh के किस जिले में जन्मे प्रख्यात संस्कृत और हिंदी विद्वान डॉक्टर रमाकांत शुक्ल का निधन हो गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, बुलंदशहर। और यहाँ पर इमेज भी देख सकते हैं, ये थे डॉक्टर रमाकांत शुक्ल जिनका हाल ही में निधन हो गया। और दोस्तों ये जाने माने प्रख्यात संस्कृत और हिंदी विद्वान थे, प्रतिष्ठित संस्कृत और हिंदी विद्वान, और इन्हें जो है पद्मश्री अवार्ड से भी सम्मानित किया गया। पद्मश्री धारक डॉक्टर रमाकांत शुक्ला का निधन Uttar Pradesh के अलीगढ़ में हो गया। इनका जन्म कहां पर हुआ था? तो Uttar Pradesh के बुलंदशहर जिले के खुर्जा नामक शहर में इनका जन्म हुआ था। डॉक्टर रमाकांत शुक्ला दिल्ली में देववाणी परिषद के संस्थापक और महासचिव थे और संस्कृत में एक त्रैमासिक पत्रिका अर्वाचीन संस्कृतम के संस्थापक, अध्यक्ष और संपादक थे। साहित्यिक और संस्कृत संगठनों द्वारा उन्हें संस्कृत राष्ट्रकवि, कवि रत्न और कवि शिरोमणि की उपाधियों से सम्मानित किया गया था। भारत सरकार ने उन्हें साहित्य और शिक्षा के लिए 2013 में पद्मश्री से सम्मानित किया था। तो दोस्तों ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसे आपको अच्छे से ध्यान रखना है, इसे आपको अच्छे से ध्यान रखना है। क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि हाल ही में डॉक्टर रमाकांत शुक्ला का निधन हुआ, ये कौन थे? इस तरह से अगर क्वेश्चन पूछा जाए तो आपको ध्यान रखना है ये एक प्रतिष्ठित संस्कृत और हिंदी विद्वान थे। और दोस्तों इनका जन्म कहाँ पर हुआ? तो Uttar Pradesh के बुलंदशहर जिले के खुर्जा नामक शहर में इनका जन्म हुआ था।
ठीक, इसलिए ये क्वेश्चन जो है मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाता है। और दोस्तों इन्हें 2013 में पद्मश्री अवार्ड से सम्मानित किया गया था भारत सरकार की ओर से। इसके साथ ही आपको ध्यान रखना है कि 2009 में दोस्तों इन्हें दो हज़ार, दो हज़ार नौ में, 2009 में संस्कृत श्रेणी के तहत राष्ट्रपति पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। ठीक, तो ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। और दोस्तों इन्हें जो है यूपी सरकार ने भी कई सारे पुरस्कार दिए, कौन-कौन से, तो इसमें आपको ध्यान रखना है संस्कृत राष्ट्र कवि पुरस्कार दिया गया, कालिदास सम्मान दिया गया, दिल्ली संस्कृत अकादमी के अखिल भारतीय मौलिक संस्कृत रचना पुरस्कार दिया गया, संस्कृत समर्थक पुरस्कार दिया गया और अन्य भी कई सारे पुरस्कार इन्हें दिए गए हैं। तो ये जाने माने एक प्रतिष्ठित संस्कृत और हिंदी विद्वान थे, इस वजह से इनका नाम जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है। और इनका जन्म भी Uttar Pradesh के बुलंदशहर जिले में हुआ है। ठीक, तो ये सारी बातें आपको इनसे ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन है, Uttar Pradesh के किस शहर में भारतीय नौसेना का गोमती शौर्य स्मारक निर्मित किया जाएगा? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, लखनऊ में। Uttar Pradesh की राजधानी लखनऊ में शीघ्र ही भारतीय नौसेना के गोमती शौर्य स्मारक के रूप में उत्कृष्ट संग्रहालय का तोहफा मिलेगा। भारतीय नौसेना के बेड़े में 34 वर्ष से शामिल युद्धपोत आईएनएस गोमती Uttar Pradesh को दिया जा रहा है। यह 28 मई को Uttar Pradesh के पर्यटन विभाग को हैंडओवर कर दिया जाएगा। राष्ट्र रक्षा और शौर्य के प्रतीक इस जहाज में स्थापित हेलीकॉप्टर और मिसाइल सहित सभी सैन्य उपकरण भी यहाँ पर लाए जाएंगे। कहाँ पर? Uttar Pradesh. लखनऊ में इसके लिए विशेष संग्रहालय बनाकर उनमें प्रदर्शित किए जाएंगे। तो दोस्तों ये आपको यहाँ से ध्यान रखना है कि Uttar Pradesh की जो राजधानी है लखनऊ, यहाँ पर जल्द ही भारतीय नौसेना के गोमती शौर्य स्मारक के रूप में एक उत्कृष्ट संग्रहालय स्थापित किया जाएगा। और यहाँ पर जो है जो भारतीय नौसेना का जहाज है कौन सा, आईएनएस गोमती युद्धपोत है, ये जो है Uttar Pradesh को दिया जाएगा और ये जो है इस संग्रहालय में प्रदर्शित किया जाएगा। तो ये भी आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। अगर पूछा जाता है कि कौन सा युद्धपोत जो है Uttar Pradesh को दिया गया भारतीय नौसेना की ओर से, तो ध्यान रखना है आईएनएस गोमती। ठीक है, कहाँ पर संग्रहालय जो है ये स्थापित किया जा रहा है, तो ध्यान रखना है लखनऊ में, जो कि हमारे प्रदेश की राजधानी है, गोमती शौर्य स्मारक के रूप में। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने चारा बिजाई योजना शुरू की? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, हरियाणा ने। हरियाणा के कृषि मंत्री जयप्रकाश दलाल ने चारा बिजाई योजना, ध्यान रखना है चारा बिजाई योजना शुरू की है। यह योजना गौशालाओं को चारा देने और आपूर्ति करने वाले किसानों को दस हजार रुपये प्रति एकड़ दस एकड़ तक वित्तीय सहायता प्रदान करने के लिए शुरू की गई है। यहाँ से आपको ध्यान रखना है कि दस एकड़ तक, ठीक है, मैक्सिमम जो ज़मीन है वो दस एकड़ तक ही इसमें जो है अलाउ की गई है। और किसानों को कितना दिया जाएगा? प्रति एकड़ दस हजार रुपये। इस योजना के पीछे तर्क राज्य के चारे की कमी और बढ़ते आवारा मवेशियों को कवर करना है। प्रत्यक्ष लाभ हस्तांतरण के तहत सब्सिडी सीधे किसान के खाते में जमा की जाएगी। तो यहाँ से आपको ध्यान रखना है, अगर पूछा जाए चारा बिजाई योजना किस राज्य से संबंधित है तो ये हरियाणा से संबंधित है। और हाल ही में जो है हरियाणा के जो कृषि मंत्री हैं जयप्रकाश दलाल, उन्होंने इस योजना को शुरू किया है। इसके तहत क्या है तो ये यहाँ पर आपने देखा कि गौशालाओं को चारा देना और आपूर्ति करने वाले किसान को दस हजार रुपये प्रति एकड़ जो है वित्तीय सहायता दी जाएगी इस योजना के तहत। दोस्तों हरियाणा से संबंधित यहाँ पर बात आई है तो हरियाणा के बारे में जानते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है मैप में हरियाणा। हरियाणा ये भारत की किन किन राज्यों की सीमा को साझा करता है तो पंजाब हो गया, यहाँ पर राजस्थान हो गया, यहाँ पर Uttar Pradesh, और यहाँ पर आप देखेंगे हिमाचल प्रदेश, और यहाँ पर है दिल्ली जो कि केंद्र शासित प्रदेश है, ये आपको ध्यान रखना है। और यहाँ पर है उत्तराखंड। दोस्तों ये जो उत्तराखंड है ये यहाँ पर बहुत ही छोटी सीमा साझा करता है हरियाणा के साथ। हरियाणा की कैपिटल क्या है तो चंडीगढ़। हरियाणा के चीफ मिनिस्टर मनोहर लाल खट्टर और हरियाणा के गवर्नर है बंदारू दत्तात्रेय। दोस्तों हरियाणा से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। भारत का पहला विश्व शांति केंद्र ये कहाँ पर जो है स्थापित किया गया? तो ये सा, सारे क्वेश्चन आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट है, सभी आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं। और इसी वजह से हम सारे क्वेश्चन जो है आपको डेली जिस भी राज्य की बात आती है वहाँ आपको कवर करा देते हैं। तो दोस्तों ये आपको ध्यान रखना है कि भारत का पहला जो विश्व शांति केंद्र है ये कहाँ पर स्थापित किया गया, तो ये स्थापित किया गया है गुरुग्राम। ठीक, ध्यान रखना है आपको, यहाँ पर आपको ध्यान रखना है गुरुग्राम में। भारत का पहला हेली हब ये कहाँ पर स्थापित किया गया, तो ये भी गुरुग्राम में स्थापित किया गया। भारत का पहला हेली हब है जो कि कहाँ पर स्थापित हुआ है, गुरुग्राम में। भारत का पहला ग्रेन एटीएम ये कहाँ पर स्थापित किया गया, तो ये भी आपको ध्यान रखना है, ये भी गुरुग्राम में स्थापित किया गया है, गुरुग्राम में स्थापित किया गया है। और ये क्या है, ग्रेन एटीएम यानी अनाज का जो एटीएम स्थापित किया गया था देश में पहली बार, तो ये कहाँ पर हुआ है, गुरुग्राम हरियाणा में ये स्थापित किया गया है। अगला आपको ध्यान रखना है मातृशक्ति उद्यमिता योजना ये किस राज्य से संबंधित है, तो दोस्तों ये जो मातृशक्ति उद्यमिता योजना ये हरियाणा से संबंधित है, हरियाणा से। और इसके साथ ही आपको ध्यान रखना है मुख्यमंत्री बागवानी बीमा योजना ये किस राज्य से संबंधित है, तो ये भी हरियाणा से ही संबंधित है।
और दोस्तों हरियाणा से संबंधित आपको कुछ बातें और ध्यान रखनी है, जैसे हरियाणा के राष्ट्रीय उद्यान कौन कौन से हैं, तो प्रमुख है कालेश्वर राष्ट्रीय उद्यान और सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान। ये प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान है जो हरियाणा से संबंधित है। और हरियाणा में लोकसभा और राज्यसभा सीटों की संख्या कितनी है, तो वो भी आपको यहाँ पर ध्यान रखनी है। दस लोकसभा सीटों की संख्या और पाँच यहाँ पर राज्यसभा सीटों की संख्या है। तो ये सारी चीज़ें आपको हरियाणा से संबंधित अच्छे से ध्यान रखनी है। अगला क्वेश्चन है, फोर्ब्स द्वारा जारी 2022 की सर्वाधिक कमाई करने वाले खिलाड़ियों की सूची में टॉप पर कौन सा खिलाड़ी है? मोस्ट इंपॉर्टेंट नोट कर लेना है आपको। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है option number B, Lionel Messi. Image में देख सकते हैं ये है लियोनल मेसी, जो कि फोर्ब्स द्वारा जारी 2022 की जो रिपोर्ट की गई है सर्वाधिक कमाई करने वाले खिलाड़ियों की, उसमें ये टॉप पर है। लियोनल मेसी 130 मिलियन अमेरिकी डॉलर यानी तेरह सौ चौरानवे करोड़ रुपए की आय के साथ फोर्ब्स हाईएस्ट पेड एथलीट 2022 की रिपोर्ट में शीर्ष स्थान हासिल किया। इसके बाद कौन है दूसरे नंबर पर, तो ध्यान रखना है बास्केटबॉल खिलाड़ी हैं लेब्रॉन जेम्स 121 मिलियन अमेरिकी डॉलर के साथ ये दूसरे स्थान पर हैं। और तीसरे स्थान पर हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो 115 मिलियन अमेरिकी डॉलर के साथ। तो तीनों यहाँ पे आपको अच्छे से ध्यान रखनी है। लियोनल मेसी पहले स्थान पर हैं 130 मिलियन अमेरिकी डॉलर के साथ। दूसरे स्थान पर हैं कौन, बास्केटबॉल खिलाड़ी लेब्रॉन जेम्स, और तीसरे नंबर पर हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो 115 मिलियन अमेरिकी डॉलर के साथ। अब इसमें अगर भारत के खिलाड़ियों की बात की जाए तो एकमात्र, एकमात्र खिलाड़ी हैं टॉप 100 में शामिल होने वाले, टॉप 100 में शामिल होने वाले, और वो कौन से हैं, विराट कोहली। विराट कोहली जो है ये टॉप 100 में शामिल होने वाले एकमात्र भारतीय खिलाड़ी हैं और इनकी जो है पोजीशन इकसठवीं, इकसठवें नंबर पर ये आते हैं। पिछले साल विराट की जो कमाई है, यानी जो ये रिपोर्ट जारी की गई है 2020 में, 2021 की, तो 2021 भर में जो विराट कोहली की कमाई है वो कितनी रही, करीब दो सौ बासठ करोड़ रुपए। 240 करोड़ रुपए विज्ञापन से इनके आए हैं और जो 22 करोड़ रुपए हैं वो खेल से आए। फोर्ब्स पुरस्कार राशि वेतन, बोनस और स्पॉन्सरशिप डील्स के आधार पर अनुमानों की गणना करता है। तो दोस्तों यहाँ से आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि हाल ही में फोर्ब्स हाईएस्ट पेड एथलीट 2022 की सूची जारी की गई, यानी सर्वाधिक कमाई करने वाले खिलाड़ियों की सूची 2021 के यहाँ पर आंकड़े दिए गए। तो यहाँ से आपको ध्यान रखना है कि जो लियोनल मेसी हैं ये दुनिया के सर्वाधिक कमाई करने वाले खिलाड़ी रहे, पहले स्थान पर रहे 130 मिलियन अमेरिकी डॉलर के साथ। दूसरे स्थान पर ध्यान रखना है दूसरे स्थान पर हैं लेब्रॉन जेम्स 121.2 मिलियन अमेरिकी डॉलर के साथ और तीसरे स्थान पर हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो। और अगर भारत की बात की जाए तो जो विराट कोहली हैं वो इस लिस्ट में टॉप हंड्रेड में एकमात्र खिलाड़ी हैं और इनकी इकसठवीं पोजीशन रही। वहीं अगर ये पूछा जाए कि भारत के सबसे अधिक कमाई करने वाले खिलाड़ी कौन से, तो ये हो जाएंगे विराट कोहली। तो ये आपको यहाँ से तीन चारों नाम अच्छे से ध्यान रखने हैं। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति शेख खलीफा बिन जायद अल नहयान का निधन हो गया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए यूएई। और यहाँ पर इमेज में देख सकते हैं ये थे यूएई यानी संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति खलीफा बिन जायद अल नहयान, जिनका हाल ही में निधन हो गया। संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति और अबू धाबी के शासक शेख खलीफा बिन जायद अल नहयान का निधन हो गया। उन्होंने 3 नवंबर 2004 से संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति और अबू धाबी के शासक के रूप में कार्य किया। राष्ट्रपति मामलों के मंत्रालय ने संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति महामहिम शेख खलीफा बिन जायद अल नहयान के निधन पर यूएई, अरब और इस्लामी राष्ट्र और दुनिया के लोगों के प्रति संवेदना व्यक्त की है। तो दोस्तों ये भी इंपॉर्टेंट है, आपको अच्छे से ध्यान रखना है कि जो संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति थे शेख खलीफा बिन जायद अल नहयान, इनका हाल ही में निधन हो गया। और दोस्तों ये जो शेख खलीफा बिन जायद अल नहयान थे, इन्होंने 3 नवंबर 2004 से संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति के तौर पर जो है ये कार्य कर रहे हैं। इस वजह से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है। इनका हाल ही में निधन हो गया। दोस्तों संयुक्त अरब अमीरात यानी यूएई, इससे संबंधित कुछ क्वेश्चन हैं जो आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं। तो पहला आपको ध्यान रखना है कि गोल्डन वीजा शुरू करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा है, तो ये है यूएई। ठीक है, ध्यान रखना है गोल्डन वीजा शुरू करने वाला। इसके अलावा ध्यान रखना है आपको दुनिया में भारत के बाहर पहला आईआईटी कहां पर स्थापित किया गया, तो यूएई में स्थापित किया गया। ठीक, दुनिया की पहली पेपरलेस सरकार कौन सी है, तो यूएई संयुक्त अरब अमीरात जो सरकार है ये दुनिया की पहली पेपरलेस सरकार बनी। ठीक है, इसके साथ ही ध्यान रखना है दोस्तों दुनिया की सबसे खूबसूरत इमारत म्यूजियम ऑफ द फ्यूचर ये कहां पर स्थापित है, तो ये भी दुबई यूएई में स्थापित है। तो ये सभी क्वेश्चन अच्छे से ध्यान रखने हैं। एक क्वेश्चन और ध्यान रखना है कि हाल ही में जो होप मिशन लॉन्च किया गया वो किसने किया, तो संयुक्त अरब अमीरात ने मंगल ग्रह के लिए। ठीक, तो ये पांच क्वेश्चन आपको अच्छे से ध्यान रखने हैं यूएई से संबंधित, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है और ये आपके आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, भारतीय नौसेना को कितने टन वजनी देश का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत मिला? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, चालीस हजार टन।
भारतीय नौसेना को चालीस हजार टन वजनी देश का पहला स्वदेशी विमान वाहक पोत आईएनएस विक्रांत मिला। आईएनएस विक्रांत ने पिछले साल अगस्त में पाँच दिवसीय पहली सफल समुद्री यात्रा पूरी की। वह हाल ही में दस दिवसीय समुद्री परीक्षण में भी सफल रहा था। यह भारत में बनने वाला सबसे बड़ा और सबसे जटिल युद्धपोत है। युद्धपोत को लगभग तेईस हजार करोड़ की लागत से बनाया गया था। युद्धपोत में मिग 29 के लड़ाकू जेट, कामोव 31 हेलीकॉप्टर और एम एच सिक्सटी आर बहुभूमिका वाले हेलीकॉप्टरों का इस्तेमाल किया जाएगा। तो दोस्तों ये आपको अच्छे से ध्यान रखना है, ये भी मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो है देश का पहला स्वदेशी विमानवाहक पोत है आईएनएस विक्रांत। हाल ही में जो है ये भारतीय नौसेना में शामिल किया गया। ये कितने टन वजनी है? तो चालीस हजार टन ये वजनी है, तो ये आपको ध्यान रखना है। और इसको बनाने में जो है लागत कितनी आई है? तो तेईस हजार करोड़ लगभग इसको बनाने में लागत आई है। नाम ध्यान रखना है आईएनएस विक्रांत। अगला क्वेश्चन है, दुनिया की नंबर वन रैंकिंग वाली टी ट्वेंटी टीम कौन सी बनी? तो ये बनी है इंडिया। क्रिकेट की टी ट्वेंटी वार्षिक रैंकिंग में दुनिया की नंबर वन टीम भारत की बनी, लेकिन टेस्ट में टीम इंडिया शीर्ष पर काबिज ऑस्ट्रेलिया से नौ अंक पीछे है। यानी टेस्ट में कौन सी टीम जो है वो पहले नंबर पर है? तो वो है ऑस्ट्रेलिया। न्यूजीलैंड वार्षिक रैंकिंग के बाद एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में दुनिया की नंबर वन टीम है। तो यहाँ पर आपको तीनों बातें ध्यान रखनी है कि क्रिकेट की टी ट्वेंटी वार्षिक रैंकिंग में दुनिया की नंबर वन टीम कौन सी है, तो भारत रही। इसके साथ ही टेस्ट की अगर बात की जाए तो ऑस्ट्रेलिया रही, और वहीं अगर बात की जाए एक दिवसीय अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में तो ये न्यूजीलैंड की टीम रही टॉप पर। ठीक, तो तीनों नाम अच्छे से ध्यान रखने हैं। अगला क्वेश्चन है कि इस देश के दो छात्रों ने नासा रोवर चैलेंज जीता। इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, भारत के। भारत के पंजाब और तमिलनाडु राज्य के दो छात्र हैं जिन्होंने NASA 2022 human exploration rover challenge नामक प्रतियोगिता में जीत हासिल की है। पंजाब के Decent Children Model Presidency School के छात्रों ने हाई स्कूल डिवीजन में एसटीएम एंगेजमेंट पुरस्कार जीता। वहीं तमिलनाडु के वेल्लोर इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी की टीम को सोशल मीडिया अवार्ड में कॉलेज और विश्वविद्यालय श्रेणी में विजेता घोषित किया गया। इस प्रतियोगिता में अट्ठावन कॉलेज और 33 उच्च विश्वविद्यालयों की इक्यानवे टीमों ने हिस्सा लिया था। तो ये भी आपका काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, ध्यान रखना है कि NASA 2022 human exploration rover challenge नामक जो प्रतियोगिता हुई थी उसमें किसने जीत हासिल की है, तो भारत ने। भारत के दो छात्र हैं, दो छात्र हैं कहाँ के, ध्यान रखना है पंजाब और तमिलनाडु के, जिन्होंने इसमें जीत हासिल की है। ठीक, तो ये आपको ध्यान रखना है पंजाब और तमिलनाडु। अगला क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य ने पुरानी पेंशन योजना को बहाल किया? इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, छत्तीसगढ़ ने। छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने अपने बजट वक्तव्य में राज्य के कर्मचारियों के लिए पुरानी पेंशन योजना यानी ओल्ड पेंशन स्कीम जो है वापस करने और मासिक विधायक स्थानीय क्षेत्र विकास राशि को चौगुना करने की सरकार की योजना की घोषणा की है। उन्होंने बजट के कागजात गाय के गोबर के बने ब्रीफ केस में रखे थे। तो दोस्तों ये आपको यहाँ पर ध्यान रखना है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने पुरानी पेंशन योजना यानी ओल्ड पेंशन स्कीम को जो है शुरू करने की घोषणा की है, तो छत्तीसगढ़ ने ये घोषणा की है। तो यहाँ से आपको ध्यान रखना है छत्तीसगढ़। तो दोस्तों ये थे 15 मई से संबंधित उत्तर प्रदेश के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चन जो कि हमने डिस्कस किया। अब हम देखते हैं कल की वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था। तो ये है कल के वीडियो को क्वेश्चन जो हमने आपसे पूछा था कि हाल ही में अगले मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया। इसका जो करेक्ट आंसर था वो ऑप्शन नंबर सी था, राजीव कुमार। और लगभग सभी स्टूडेंट्स ने इसके सही जवाब किए। और मैं आपसे हर रोज कहता हूं कि जो भी क्वेश्चन आपसे पूछा जाए तो सभी लोग क्वेश्चन का आंसर जरूर किया करो। तो यह है आज का क्वेश्चन, 16 मई 2022 को किस राज्य का मांघर गांव, ध्यान रखना है किस राज्य का मांघर गांव देश का पहला शहद वाला गांव बन जाएगा। ऑप्शन नंबर ए है केरल, बी है महाराष्ट्र, सी है छत्तीसगढ़ और डी है राजस्थान। तो इसका जो भी करेक्ट आंसर है वो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। तो दोस्तों अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अगर अभी तक हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि टाइम टू टाइम नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.